हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप अच्छे होंगे। Welcome करती हूँ Bindu Dwivedi lifestyle vlog में। और आज मैं इस फ्लोर से व्लॉगिंग स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि इस फ्लोर पे ही जो है मुझे पहले साफ सफाई करनी है, क्योंकि गाड़ी बड़ी नहीं है, अविष्का गई हुई है और अविष्का के आने का टाइम भी जो है आज जल्दी है क्योंकि वो 12 बजे तक आ जाएगी। तो इस फ्लोर पे जब कुछ खाली रहता है ना, कोई नहीं रहता है, तो मैं बहुत जल्दी साफ़ कर लेती हूँ। और देखिए पूरा फ्लोर खाली है और खाली होने के साथ साथ आपको साफ भी लग रहा होगा क्योंकि आपको बता दूँ मैं इस फ्लोर को अगर थोड़ा भी झाड़ू लगा दूँ, इसमें सिर्फ गाड़ी की मिट्टी होती है और बाकी कोई मिट्टी नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर कोई आता जाता है नहीं। जब गेस्ट को आना होता है तो ही आता है। तो मेरा घर जो है वैसे भी ये ऐसे ही चमकता रहता है <laughs> ये वाला फ्लोर। और बस यहाँ की साफ़ सफाई कर लेती हूँ, फिर ऊपर वाले फ्लोर की मैं पहले साफ़ सफाई कर चुकी हूँ, मैं आपको दिखाऊंगी। इसकी सफाई तो पहले कर लूँ।
तो चलिए फ्रेंड्स, मैं सफाई करते करते मैं आप लोगों को दो ऐसे लोगों के बारे में बताती हूँ जिनसे हमेशा ज़िंदगी में दूरी बनाए रखना चाहिए। एक मुझे बल्कि मेरी ज़िंदगी में ऐसे दोनों लोग हैं जिनसे मैं कोशिश करती हूँ दूरी बनाए रखने की। एक तो ऐसे लोग हैं कि जो लोग जो है आपके मुंह पर तो आपकी बात कहते हैं, पर जैसे ही आप हटते हैं ना, आपके पीठ पीछे जो है आपके ही बारे में उल्टा पुल्टा कहते हैं और इस तरह से बताते हैं कि अगले को, सामने वाले को ना लगे कि वो उसकी बुराई कर रहे हैं, पर जब आप सुनेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि रियल में ये आपके बारे में उल्टा कह करके दूसरे से सिंपैथी हासिल कर रहे हैं और दूसरे से अच्छे बनने की कोशिश कर रहे हैं। तो प्लीज़ ऐसे लोगों को अपने जीवन से ज़रूर दूर रखें और अगर दूर नहीं रख पा रहे हैं तो इनसे बात करते समय बिल्कुल सावधानी रखें कि कोई ऐसी बात ना निकले जिससे ये दूसरे से आपकी बात को चुगली कर सकें। दूसरे टाइप के लोग ऐसे होते हैं जो कि आप जब उनसे कोई बात कहते हो, नॉर्मली बात कहते हो, तो वो जो है वो किसी और से, यानी उस पर्सन से जिसके बारे में आपने बात कही है, चाहे वो अच्छी बात कही है, उसके बारे में इस तरह से प्रेजेंट करेंगे कि वो बुराई बन जाएगी। मतलब अगर आपने कहा हो कि वो बहुत मेहनती आदमी है, तो वो जो है उसके सामने जाके कहेंगे कि अरे यार वो कह रही थी कि बहुत काहिल हो तुम, या फिर यार तुम दिन भर काम में लगी रहती हो, तुम्हारे पास जो है कि मतलब तुम सोसाइटी से बिल्कुल अटैच नहीं हो। मतलब इस तरह से आपको प्रेजेंट करेंगे कि जिस तरह से आपने उसकी अच्छाई नहीं बल्कि उसकी बुराई निकाल रखी हो। ऐसे लोगों से तो बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए अपने जीवन में, क्योंकि ऐसे लोग क्या करते हैं ना कि आपकी अच्छी बातों को बुरा कर देते हैं और आपको लगेगा कि यार मैंने ये तो बात कही नहीं थी, पर इस तरह से तोड़ मरोड़ के प्रस्तुत करेंगे ना कि आपकी तो बैंड बजा देंगे। तो प्लीज़ ऐसे लोगों से भी अपनी ज़िंदगी में बहुत दूरी बनाए रखिए या फिर बहुत सोच समझ के बोलिएगा।
और इस फ्लोर की सफाई तो मेरी पूरी कंप्लीट हो गई है। अब मैं जा रही हूँ ऊपर फ्लोर पे।
और ऊपर फ्लोर पे मैं ऑलरेडी साफ़ कर चुकी हूँ, तो कोई टेंशन नहीं है। और ये देखिए मैं यहाँ पर पहले इस फ्लोर पे ये पूरा रूम, अविष्का का रूम सारे साफ पूरा पहले से साफ़ कर चुकी थी, क्योंकि मैंने सोचा अविष्का अगर जल्दी भी आ भी जाती है मान लो, तो कम से कम ये होगा कि वो इस फ्लोर पर रहेगी तो मैं नीचे वाला फ्लोर साफ़ कर लूँगी। अब बचा है मेरा टेरेस, जो टेरेस जो है क्योंकि आज मौसम बहुत अच्छा है तो मैं उसको कभी भी साफ़ कर सकती हूँ। तो आज मुझे बनाने हैं कोफ्ते, तो पहले मैं बना लेती हूँ कोफ्ते, चावल, चपाती, ये सारी चीज़ें बना लेती हूँ, क्योंकि अविष्का आएगी तो उसको भूख भी लगेगी ना, तो इसीलिए उसके बाद फिर मैं करूँगी टेरेस की सफाई।
और फ्रेंड, अभी का खाना तो मैं बना रही हूँ, शाम का खाना मेरे husband बना रहे हैं क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं लग रही थी। और मैं बता दूँ, मेरे husband जो है बहुत छोटे पर से, यानी जब वो जो है अपनी 10th 12th और ये सारी चीज़ें कर रहे थे तभी से वो अपने घर से बाहर रहते थे, क्योंकि उन्नाव जैसे छोटे शहर में उनकी पढ़ाई अच्छे से नहीं हो पाती थी। तो उन्होंने डिसाइड किया था कि वो उनको कुछ बनना है, तो इसलिए उन्होंने लखनऊ से बाद में फिर Delhi से पढ़ाई की और Delhi में वो रहते थे और जितना मिनिमम खर्चा जो उनके माँ बाप देते थे उसी में अपना गुजारा करते थे। वो बहुत शाई नेचर के थे और अपने माँ बाप से कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं मांगते थे, जो भी उनके पास था रूखा सूखा वही खा करके अपना जीवन Delhi में उन्होंने बिताया।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लगी हुई अविष्का जो एग्ज़ाम देकर आई हैं, तो एग्ज़ाम जो है देने के बाद जो है वो लगी हुई है। एक मार्क्स का क्वेश्चन उनको जो है थोड़ा सा डाउट लग रहा है तो वो लगी पड़ी। हाँ
एक मार्क्स होता है, बहुत फर्क होता है इधर।
देखिए, पढ़ने वाला जो होता है ना, जब वो रात भर मेहनत करता है, वो 2 दिन से मेहनत कर रही थी ना, तो पढ़ने वाले की निशानी यही होती है। और जो नहीं पढ़ते हैं ना उनको होता है कि अरे कर दिया बिंदास, कोई बात नहीं। पर देखिए जो पढ़ते हैं ना वो इस तरह से लगे पड़े रहते हैं एक नंबर के लिए। मतलब मेरी beti रियल में मुझ पे गई है और ये रियल में जूनियर बिंदु है। <laughs> तो मैं चलती मेरे अपना कोफ्ते बना लेती हूँ, उन लोग को ढूंढने दीजिए। तो आज मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं लग रही है, तो देखिए लगे पड़े किचन में चाय बनाने में, क्योंकि आज इनको चाय मिली नहीं है, 5 बजे की चाय नहीं मिली है, तो ये आज खुद ही चाय बना रहे हैं। वैसे ये चाय खाना वाना बना लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा क्योंकि
ऐसा नहीं है, लड़का हमेशा काम करता है, मगर ये है कि नजर नहीं आता है।
लग नहीं आता है। देखिए सिंक में बर्तन और ये पूरा पूरा किचन साफ करके तब एक पैन में चाय बना रहे हैं हम, नहीं मांजती तो। पर क्या है, अविष्का का पेपर भी है तो मैं थोड़ा तबीयत भी नहीं सही लग रही थी, कल से ही थोड़ी थोड़ी तबीयत ढीली लग रही है, तो मैंने कहा आज आप चाय बना लो, तो बना रहे हैं।
काम करते हैं पर ऑफ कैमरा करते हैं। आज पहली बार कवर किया है कैमरे में।
अरे जाओ <laughs> ऑफ कैमरा करते हैं। तो इनकी बात तुम बताइएगा, कोई ऑफ कैमरा काम नहीं करता है, husband सब लोग जानते हैं। और यहाँ लगी हैं ये देखिए, फिलहाल इनके पापा ने आज इनको भेलपूरी बना के दी है, ये देखिए, हाँ ये क्योंकि जब ये पढ़ती है ना तो उनके पापा जो है इनको इसको खिलाते ज़्यादा, इतना ज़्यादा खिलाते हैं कि पढ़ने में ध्यान छोड़ देती है और सिर्फ खाने में लग जाती है।
पता है हमारे जब से एग्जाम आ रहे ना, तब से मैं परेशान बैठी हुई हूँ।
हाँ रियल में परेशान तो है। और कल संस्कृत का पेपर है तो ये मैथ्स पढ़ रही है, क्योंकि मैथ्स के लिए आपको बताया था मैंने कि एक दिन की भी मतलब एक दिन की मात्र छुट्टी है और फिर चैप्टर बहुत ज़्यादा है। तो चलिए हमारी चाय आ गई है और हम पी लेते हैं चाय।
एग्जाम में एक और चीज़ है कि अब उसका एग्जाम चल रहा है तो व्लॉगिंग कितनी टफ है ये बिंदु बताओ, ये बिंदु बताओ।
ये बहुत टफ है रियल में, व्लॉगिंग करना एग्जाम टाइम में रियल में बहुत टफ है, पर फिर भी मैं करती हूँ क्योंकि मैं डेली व्लॉग चैनल है तो
एक तो खाना बनाना, सब कुछ मैनेज करना, सफाई करना, उसके बाद बच्चों को पढ़ाना, एग्जाम में ज़्यादा टफ होता है।
मुश्किल होता है।
और उसके बाद व्लॉगिंग करना, फिर रिकॉर्डिंग करना, फिर एडिटिंग करना,
अब एग्जाम नहीं होते तो कोई दिक्कत नहीं थी।
मम्मा सुनो, पता है मम्मी का हेडेक रूटीन होता है, मेरा भी हेडेक रूटीन होता है आजकल।
फिर
हैक्टिक रूटीन है तो व्लॉग बना देना तुम्हें, हैक्टिक my hectic रूटीन, ठीक है।
हाँ नहीं मम्मी के बहुत अच्छी।
<laughs>
और इनके माँ बाप इनके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं देते थे, मतलब कि अगर बच्चा बाहर पढ़ रहा है तो पढ़ने दो, क्या फ़र्क पड़ता है। तो जब मैं Delhi आई तो मुझे ऐसे इनको देखकर ऐसा लगा कि मतलब कि इनके माँ बाप पता नहीं कैसे हैं, और इसलिए मैंने जो इनके पास कुछ भी नहीं था तब भी मैंने अपने मम्मी पापा से कुछ नहीं कहा, क्योंकि मेरे मम्मी पापा ने इनका घर देखकर शादी की थी और घर में सब कुछ था। मेरे जो ससुर जी थे वो जो है एक फर्स्ट क्लास ऑफिसर थे और गांव में कितनी सारी ज़मीन थी, बहुत बड़ा घर था, सब कुछ था। तो माँ बाप ने सोचा सब कुछ अच्छा ही होगा, उन्होंने भी Delhi आकर के देखा नहीं कभी भी क्या है। अगर ऐसा मेरे पापा को पता चलता तो जो मेरे पापा ने इतना सारा सामान जो है उन्नाव में दिया था वो सारा सामान वो Delhi में दे देते, पर इनके माँ बाप उसके लिए भी रेडी नहीं थे, क्योंकि उन्होंने कह दिया था कि हमें अपने घर पे कुछ दिखाना है कि आपने हमें क्या दिया है। तो जितना भी जो है सामान था आपका फ्रिज, टीवी और जितनी भी जो है बेड, अलमारी जो भी देते हैं माँ बाप, वो सब कुछ उन्होंने घर पे दिया। तो वहाँ से कुछ भी लाने को तैयार नहीं थे, क्योंकि इनका नेचर बहुत ज़्यादा शुरू से ही बहुत ज़्यादा शाई था।
तो फ्रेंड्स आज जो है अविष्का के मैथ्स पढ़ाने के चक्कर में मेरी तबीयत ख़राब होने के बाद भी मैं इसको पढ़ा रही हूँ और मुझे थोड़ी थोड़ी ठंड लग रही है तो मैं बैठी हूँ क्योंकि इसको पढ़ाना ही है। और आज जो है खाना जो है मेरे मतलब husband ने ही बनाया है वो और मेरे husband जो है खाना इतना अच्छा क्यों बना लेते हैं मैं आपको ही बताती हूँ। मैं एक्चुअली मेरे husband जो है जब स्कूलिंग करते थे तो स्कूलिंग मतलब कि जो जब वो कॉलेज वगैरह जाते थे तो भी वो अपने माँ बाप से दूर थे और माँ बाप से दूर जो है वो उन्नाव में रहते थे और ये लखनऊ में अपना कॉलेज वगैरह करते थे। उसके बाद जब उन्होंने MCA मतलब डिग्री वगैरह लेना शुरू किया तो वो Delhi आ गए और Delhi में वो काफ़ी साल से हैं, आपको पता 20 साल से ऊपर हो गए उनको Delhi में रहते हुए, और अपने माँ बाप से बहुत टाइम तक वो दूर रहे हैं। और दूर रह करके उन्होंने पढ़ाई की है क्योंकि उनको ये डर था और वो हमेशा कहते थे ऐसा ना हो कि मतलब जो बड़े भाई साहब हैं उन्होंने पढ़ाई नहीं की है और घर में बैठे रहते हैं और मम्मी पापा के ऊपर ही डिपेंड हैं, तो ऐसा ना हो कि मैं भी ऐसा हो जाऊं मम्मी मुझे, क्योंकि उन्नाव जैसे छोटे से शहर में मेरा कोई करियर नहीं है, तो इस वजह से वो छोड़ करके Delhi आ गए थे। और उनके बाप ने भी कहा था कि ठीक है तुम जाओ और पढ़ाई करो और अच्छे से, हर माँ बाप चाहते हैं कि पढ़ाई करें और अच्छे से सेटल हो जाए। पर सेटल तो उन्होंने ऐसा किया कि अब जब मैं मैं बिलीव नहीं करेंगे, जब मैं Delhi आई थी तो इनके माँ बाप इतने साल तक Delhi में रहे, पर इनके माँ बाप एक बार भी झांकने नहीं आए, एक बार भी झांकने नहीं आए कि मेरे बेटे के पास क्या है। जब मैं शादी होकर के मुझे इन्होंने 2 महीने बाद मेरे ससुराल वालों ने मुझे Delhi भेजा था, तो मेरे husband के पास सिर्फ एक गद्दा था, एक बिल्कुल घिसी हुई चादर थी, एक घड़ा था पानी पीने के लिए, और एक छोटी सी सिलेंडर था, छोटा सिलेंडर, छोटी एक चूल्हे की, 2 चूल्हे की गैस थी, हाँ 2 चूल्हे की छोटी वाली गैस थी, वो गैस थी, और बिसलरी का पानी वो बाहर से मंगाते थे। सिर्फ इतना सा सामान था उनके पास। और उनके पास आपको पता एक लोहिया जिसे कंबल भी कहते हैं, पतली कंबल वो थी, रजाई भी नहीं थी, वो नहीं थी। सिर्फ इसमें इतने में जीवन गुजारा करते थे। जब मैं आई तो मैंने कहा हे भगवान मैं कैसे रहूंगी, मैं इतने गम में। तो मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ था कि ऐसे माँ बाप भी होते हैं जो अपने बच्चों को दसों साल से वो Delhi में रह रहा है, आज तो काफी टाइम हो गया है, दसों 15 साल से Delhi में रह रहा है, एक बार भी झांकने नहीं आया कि उनका बेटा किस परिस्थिति में रहता है। मतलब अगर अपने बच्चे का करियर बनाने के लिए आप भेजते हो तो कम से कम कुछ तो आपको देखना चाहिए। ऐसे पेरेंट्स मैंने जिंदगी में कहीं नहीं देखे आपको, मतलब पहला पेरेंट्स मैंने देखा। और बता घड़े से लेकर के फ्रिज तक आज जितना भी आप मुझे देख रहे हैं व्लॉग में ना, सब हमारी मेहनत का बनाया हुआ है। और मैंने सबसे पहले आकर के मैंने ट्यूशन पढ़ा करके आपको पता है 4 चेयर एक टेबल खरीदी थी ताकि कोई गेस्ट आए तो उसमें बैठ सके। मतलब हमारे पास गेस्ट को बैठाने के लिए भी 2 कुर्सियां नहीं थी। और आज हमने इतना बड़ा सब कुछ हासिल किया सिर्फ अपनी मेहनत पर, और वो भी 2 साल में। 2 साल में हमने जो जम के मेहनत की, जिसमें हमने प्लॉट भी खरीदा और सारा सामान भी खरीदा और उसके बाद अविष्का को पैदा किया। तो ऐसे माँ बाप जो अपने ही खून से जन्म दिया और उनके माँ बाप ने ऐसे कैसे पराया कर दिया, मुझे समझ में नहीं आता कि ऐसे माँ बाप इस दुनिया में होते हैं। और जो एक मतलब एक घिसी चादर, एक गद्दा और एक घड़े का पानी पीकर जीवन कटा। मैं जब आई थी ना तो मुझे बड़ा अजीब लग रहा था मैं कैसे रहूंगी, पर फिर भी पति था तो पति का साथ देना जरूरी था, और मैंने अपने हिम्मत के दम पे हम दोनों ने इतना सब कुछ खड़ा कर लिया। तो चलिए इसी के साथ वीलॉग एंड करती हूँ। थोड़ी सी दवाई मैंने खाई हुई है तो थोड़ी नींद आ रही है तो मैं सो जाऊंगी। आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर। और आपको वीलॉग पसंद आए और मेहनती लोग पसंद आते हो तो एक जरूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि मेहनत करने वाले की कभी हार नहीं होती। Bye bye, take care.